Hi everyone, welcome to Crazy Physics. Myself Rani and today's video is most important for the purpose of DSSB exam. Basically today's video is based on completely AMT problems. So continue करते हैं। लास्ट की मैंने I think 3 and 4 videos है मैं अपलोड कर चुकी हूँ। फर्स्ट एंड सेकंड वीडियोस में जो सब कुछ प्रॉब्लम्स थी वो बेस्ड ऑन मैथमेटिकल फिजिक्स थी एंड आफ्टर दैट है कुछ क्लासिकल मैकेनिक्स पे 2 वीडियोस आई हैं एंड अब है जो कंटिन्यू करते हैं। अब ई एम टीज़ की कुछ प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है। तो जिसने भी अगर आपने प्रीवियस वीडियोस है नहीं देखी हैं तो प्लीज़ आप जाकर प्लेलिस्ट में चेक करो और आप प्लीज़ उन वीडियोस को देखो। तो इस एग्जाम्स को क्रैक करने के लिए आपको बेसिकली है नेट की कुछ बेसिक है नॉलेज होनी चाहिए, तभी आप है इस एग्जाम को ईजिली क्रैक कर सकते हो, ठीक है। तो कंटिन्यू करते हैं। एक्चुअली इस एग्जाम में नियरली 200 के क्वेश्चंस आते हैं और विद 200 क्वेश्चंस विद इन 2 आवर्स में आपको कंप्लीट करने हैं। तो आप देख सकते हो एक क्वेश्चंस को मिनिमम कितना टाइम लगना चाहिए। मिनिमम जो टाइम है वन क्वेश्चंस को नियरली 30 सेकेंड के नियर अबाउट आता है, ठीक है। तो हम क्वेश्चंस को आज करते हैं। मैं हर एक क्वेश्चंस के साथ है जो कॉन्सेप्ट होता है उसको भी बताती हूँ और जिस कॉन्सेप्ट में जिस क्वेश्चंस में सॉरी जो ट्रिक लगती है मैं आपको वो भी बताने की कम पूरी कोशिश करती हूँ, ठीक है। तो कंटिन्यू करते हैं आज के वीडियो। तो मैं बेसिकली है 40 क्वेश्चन है अभी तक हो चुके हैं, ठीक है। तो आज कंटिन्यू करते हैं 41 क्वेश्चन से, ये है ईएमटी पे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर जो 41 है उसमें क्या कहा है, 4 इक्वल पॉइंट चार्ज है। 4 equal point charges are kept fixed at the four vertices of a square. Means 41 जो क्वेश्चन है वो ऐसा है, एक स्क्वायर गिवन है, इस पे 4 इक्वल चार्ज रखे गए हैं, राइट। अब इसने क्या पूछा है, इसने पूछा है हाउ मेनी न्यूट्रल पॉइंट्स, कितने न्यूट्रल पॉइंट्स होंगे will be found inside the square. Neutral neutral point means कि जहाँ पे अंदर है वो मीन्स कितने पॉइंट होंगे जहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड है वो क्या होगी, वैनिश होगी, ठीक है। तो वहाँ पे आप बेसिकली देखो, अगर मैं यहाँ पे हम सेंटर क्या ले लेती हूँ, ओरिजिन लेती हूँ, ठीक है। हमने क्या बताना है, कितने न्यूट्रल पॉइंट हैं, कौन से, जहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड हो वो क्या हो, जीरो हो इनसाइड दिस स्क्वायर. तो सबसे पहले हम देखते हैं इनसाइड है, मैंने सेंटर में क्या एज्यूम किया, एक ओ सेंटर एज्यूम किया, राइट। अब मैं क्या करती हूँ, इस चार्ज की वजह से इस सेंटर्स पे है जो फोर्स होगा, सॉरी इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, वो किस डायरेक्शन में होगी, लाइक that. ऐसे चारों के चारों है वो कैसे हैं, इक्वल चार्ज है। इस चार्ज की वजह से यहाँ पे जो होगी सेंटर्स पे इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो किस डायरेक्शन में होगी, ऐसे। यहाँ पे देखो इस चार्ज की वजह से क्या होगी, इस डायरेक्शन में, इस चार्ज की वजह से क्या होगी, इस डायरेक्शन में क्या है, सारे के सारे इक्वल चार्ज है। तो ओवरऑल इस चार्ज की वजह से जो इस पॉइंट पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड हुई वो उसने इसको कैंसिल किया, इसने इसको कैंसिल किया। तो बेसिकली यहाँ पे कितने न्यूट्रल पॉइंट, सिर्फ एक ही ऐसा न्यूट्रल पॉइंट आएगा, और वो भी कौन सा पॉइंट होगा, ओरिजिन होगा, जहाँ पे क्या होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड हो वो क्या होगी, जीरो होगी। अब यहाँ पे अगर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, अगर वो पूछ ले फोर्स क्या होगा, तो फोर्स है, हम क्या निकालते हैं, जो, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वो किसके इक्वल होता है, फोर्स पर यूनिट चार्ज। तो यहाँ पे अगर मैं फोर्स निकालूंगी तो वो क्या होगी, electric field multiply by charge, right. तो यहाँ पे है जब इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है तो फोर्स भी क्या होगा, जीरो होगा। तो कितने पॉइंट आए, वन। अब यहाँ पे एक की पॉइंट है, जब भी आपके पास ऐसी कोई सिमेट्रिक, अ, शेप आए, जैसे ट्रायंगल है, स्क्वायर है, पेंटागन है या हेक्सागोनल है, अगर वहां पे पूछ ले कितने हमारे पास है न्यूट्रल पॉइंट है और या मीन्स इलेक्ट्रिक फील्ड है इनसाइड है वो जीरो होगी कि नहीं होगी, अगर हमारे पास है शेप है वो सिमेट्रिकल टाइप की आएगी तो हमेशा ऑलवेज इस केस में इलेक्ट्रिक फील्ड है वो क्या होगी, जीरो होगी। वे आपस में सारे के सारे क्या है ओवरऑल है कैंसिल कर जाएंगे, और वो कभी होगा तभी पॉसिबल है जब ऑल चार्जेस है वो कैसे हो, सेम हो, राइट। अगर डिफरेंट आ जाता है, एक भी चार्ज माइनस क्यू आ जाता है, ऑल थ्री है वे रिमेनिंग है वो सेम रहते हैं, तब इस केस में है इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कभी भी जीरो नहीं होगी, समथिंग कुछ आएगी, ठीक है। तो आपको बस ये याद रखना है, शेप है वो सिमेट्रिक होनी चाहिए, चार्ज है वो भी क्या होनी चाहिए, ओवरऑल सेम होनी चाहिए। इसी केस में हमारे पास है न्यूट्रल पॉइंट निकलता है और सेंटर पे क्या आती है, इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो आती है, ठीक है। तो now go with, uh, next question. इसमें आप लिखना चाहो तो आप लिख सकते हो इलेक्ट्रिक फील्ड एट सेंटर है वो जीरो होगी, क्यों होगी, इक्वल एंड अपोजिट चार्ज है वो आपस में क्या कर जाते हैं, एक दूसरे को कैंसिल आउट कर जाते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे आप लिख सकते हो, अगर आपको नोट लिखना है तो नोट में इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आ, क्या है, देखो इफ आप यहाँ पे देखो, if system in, if system in क्या होगा हमारे पास, इफ सिस्टम इन सिमेट्रिकल, कैसा हो सिस्टम हमारे पास है, सिमेट्रिकल हो, देन उस केस में हमारे पास क्या जाते हैं, सिमेट्रिकल मीन्स इक्वल चार्ज, ठीक है। सिमेट्रिकल मीन्स इक्वल चार्ज हो, शेप हो, वो कैसे हो हमारे पास लाइक है स्क्वायर हो, ट्रायंगल हो, पेंटागन हो, हेक्सागोन है, इस प्रकार की हो, देन, देन Net electric field at centre वो क्या आती है, इज जीरो, ठीक है। एंड आल्सो फोर्स भी क्या होगा उस केस में, जीरो होगा, ठीक है। तो आपको है ये बातें याद रखनी है। Now go with the next question. Next question कौन सा है? एक्चुअली मैंने है जिसको भी अगर आपको पेपर देखना है वो पेपर है, मैंने है आई थिंक सेकंड या थर्ड वीडियो में Dsssb का जो मैंने सॉल्यूशन अपलोड किया था उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपलोड लिंक है वो शेयर कर दिया, तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हो, ठीक है। और दूसरी बात, जिस किसी को भी किसी भी क्वेश्चंस के आंसर में थोड़ा सा भी लिटिल बिट डाउट लगता देन प्लीज़ कमेंट मी। मेरे पास जस्ट ओनली क्वेश्चंस पेपर है, आंसर नहीं है, ठीक है। तो मैं अपना हंड्रेड परसेंट दे के गिव माई बेस्ट, मैं यहाँ पे सॉल्यूशंस प्रोवाइड कर रही हूँ। किसी को भी थोड़ा सा भी अगर किसी भी क्वेश्चंस के आंसर में हेजिटेशंस लगता है, हाँ ये ऐसे हो सकता है, आंसर मिस्टेक है, देन प्लीज़ कमेंट मी, ठीक है। तो now the go with the next question. Next question क्या है इसमें देखो, कंसीडर ए सोलेनॉइड है, रेडियस गिवन है उसकी आर, ठीक है, with N turns per unit length in which a time dependent current. यहाँ पे क्या दिया है, टाइम डिपेंडेंट करंट है, और वो कितना है, I which is equal to I naught sine omega t, right. अच्छा, अब इसने क्या पूछा है, flow the magnitude of electric field at a perpendicular distance. यहाँ पे क्या पूछा इसने, मैग्नीट्यूड किसका, इलेक्ट्रिक फील्ड का पूछा है, कहाँ से कहाँ, at a perpendicular distance where R है वो लेस देन आर ली है from the axis of symmetry of the solenoid is, means like देखो सोलेनॉइड है वो ऐसे है, ठीक है, ऐसे। अब इसमें क्या है, ऐसे है, वो सारी लूप है, ठीक है। अब इसकी मान लिया मैंने रेडियस है वो आर है, तो इसने क्या दिया, इसके अंदर अगर मैं लूँ तो इस इतनी रेडियस में स्मॉल आर, मतलब कहीं इस रीजन्स में इसकी रेडियस है क्या आर है, तो इस रीजन्स में बताना है यहाँ पे अंदर है वो क्या होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कितनी है, ठीक है। तो सबसे पहले अब यहाँ पे देखो करंट गिवन है, राइट, कैसा है, टाइम डिपेंडेंट, यहाँ पे ओमेगा टी साइन की टर्म इन्वॉल्व है। क्या फाइंड आउट करना है, इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड आउट करनी है। जब भी हमारे पास ऐसा हो करंट गिवन है, इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड आउट करना है, देन हम क्या अप्लाई करते हैं, हम सभी को पता है इस केस में हम क्या जानते हैं, ईएमएफ होता है वो किसके इक्वल होता है, माइनस का डी फाई अपॉन में डी टी।
राइट। अब यहाँ पे देखो क्या होता है, हम <clears throat> पढ़ते हैं इंड्यूस्ड ईएमएफ, सॉरी इसमें क्या होते हैं ई डॉट डी एल जो किसके इक्वल हो गए हमारे पास है <clears throat> एक फॉर्मूला होता है माइनस का डी फाई अपॉन में डी टी। यहाँ पे फाई क्या है, फ्लक्स है, ठीक है। अभी मैग्नेटिक फील्ड में है, ये किसके इक्वल होते हैं, phi which is equal to हमारे पास है B dot D S. So put कर दो इस इक्वेशंस में, E dot D L which is equal to minus का डी अपॉन में D T B dot D S, right. हमने ये वाली वैल्यू है इसमें पुट कर दी। अब यहाँ पे देखो हमने क्या करना है, यहाँ पे अब यहाँ पे देखो बी क्या है, मैग्नेटिक फील्ड है, और सोलेनॉइड में मैग्नेटिक फील्ड है, उसकी वैल्यू किसके इक्वल होती है, B which is equal to mu naught N I, right. D S क्या है, एरिया है। यहाँ पे जो एरिया है ये क्या, ये कितना होगा हमारे पास, पाई आर स्क्वायर। ये एरिया है D S which is equal to कितना, किसके है यहाँ पे, पाई आर स्क्वायर के इक्वल है, ठीक है। अब मैंने रेडियस है इसकी कितनी ली, पाई आर स्क्वायर। तो यहाँ पे ये सारी की सारी वैल्यू आप पुट करो, डी अपॉन में डी टी, बी, बी की वैल्यू कितनी है म्यू नॉट एन आई की वैल्यू कितनी गिवन है, डायरेक्ट पुट, पुट कर दो मैंने यहाँ पे sine omega t into pi r square. अब आप क्या करो, इसको सोल्व करो, mu naught N I naught constant, pi r square constant, sine omega t का cos omega t into omega, right. क्या निकालना है, इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। ये क्या है, डी एल, या तो यहाँ पे लेंथ कितनी होगी, two pi r, E dot two pi r. निकालना क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड। क्या करो, इसको डिवाइड करो, two pi r, two pi से पाई कैंसिल, आर से आर कैंसिल, तो मेरे पास और है, ओवरऑल है वो कितना आया, mu naught N I naught here cos, यहाँ से कितना आ गया आर, अरे omega r cos omega t and divide में टू, ठीक है। तो ये हमारे पास है कितना, ये आंसर आया, ठीक है। अब यहाँ पे है नेगेटिव साइन चल रहा था तो आप इसको नेगेटिव लगाओ, लेकिन ऑप्शंस में थे वो विदाउट साइन के थे, मीन्स ओनली मैग्नीट्यूड है वो मेंशन कर रखा था, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा, ये आएगा mu naught N I naught omega r cos omega t divide में टू, ठीक है। अगर आप कैलकुलेशन में हो सकते हैं कहीं पे भी मिस्टेक तो आप है सोल्व कर सकते हो, ठीक है। Now next question, question number forty three.
43 क्वेश्चन है वो क्या है, 43 में क्या कहा हम, एक फोर्स है, ठीक है, एफ है, उसको ड्राइव किया गया है from a potential from function V R से। एक फोर्स है एफ, इसको कहाँ से ड्राइव किया गया है, एक पोटेंशियल वी आर से। जो ये पोटेंशियल है ये किसका फंक्शन है, आर का। Where r is the distance from the origin of the coordinate system, then it follows that, उसने क्या कहा है, ऑप्शन मैं लिख देती हूँ आपके सामने। एक है फर्स्ट ऑप्शन है divergence of F which is equal to zero, and जो सेकंड ऑप्शन है वो है जीरो, एंड थर्ड ऑप्शन है curl of F which is equal to zero, and fourth option है del square V which is equal to zero. अब यहाँ पे देखो है फोर्स है वो किससे रिलेटेड है, पोटेंशियल से रिलेटेड है। इसने ऐसे ही कहा कि ये जो फोर्स है उसको ड्राइव किया गया है इस पोटेंशियल से। तो कैसे, ये लाइक कुछ ऐसी आपने कुछ पढ़ा होगा, F which is equal to minus का डेल ऑफ वी, या फिर we can say that electric field के बारे में तो आपने पढ़ा ही होगा, कैसे कब होता है ये, जब when curl of E which is equal to zero, then in this case E which is equal to minus का डेल ऑफ वी लिखते हैं। इस केस में जो हमारे पास है ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो क्या होती है, कंजर्वेटिव होती है। तो इसमें क्या लिखते हैं हम, E which is equal to minus का डेल ऑफ वी। तो यहाँ पे है फोर्स है वो सेम इसी सिचुएशंस में है, तो हम फोर्स को इस केस में कैसे लिख सकते हैं, curl of F which is equal to zero. तो हमारे पास ये क्या होगा, option three is our right answer. ठीक है, ऐसे सोल्व करना था। Now go with next question. Next question है 44 है, आ, क्या कहा है, a magnetic dipole of dipole moment is placed in a non uniform magnetic field B में रखा गया। कैसी मैग्नेटिक फील्ड है, non uniform. If the position vector of the dipole is R, okay, then the torque acting on the dipole about the origin is. अब यहाँ पे कैसी फील्ड दी थी, non magnetic, non uniform magnetic field दी थी। ठीक है, तो हमें पता है जो टॉर्क होता है tau which is equal to R cross का एफ, राइट। टॉर्क है हम ऐसे ही निकालते हैं आर क्रॉस एफ, लेकिन यहाँ पे जो है फोर्स होता है इन मैग्नेटिक फील्ड में तो वो क्या होता है, del M dot B, right. अब आप सिर्फ है फोर्स की जगह है ये वाली वैल्यू पुट कर दो, आपका आंसर है वो आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे tau which is equal to R cross del M cross dot B, ये आ गया हमारे पास आंसर। ठीक है, ऑप्शंस में बस ऐसा ही था, R cross del M dot B, एक ऑप्शन क्या था एम क्रॉस बी, सेकंड जो थर्ड ऑप्शन था R cross M cross B, and जो फोर्थ ऑप्शन था M cross B plus R cross del M dot B, ऐसे ऑप्शन था। तो ये हमारे पास है राइट ऑप्शन है। ठीक है, इस केस में। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फाइव। फोर्टी फाइव क्वेश्चन में क्या कहा है, देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
45 है, ध्यान से समझना। इसने कहा एक इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल गिवन है, क्या है electrostatic potential V X Y, right. Free space, ये जो पोटेंशियल है ये कहाँ दी, किस स्पेस में दी है, फ्री स्पेस में। Okay, in a region where the charge density rho is zero, rho है वो इसने जीरो बोल दिया, ठीक है। इज गिवन बाय पोटेंशियल क्या गिवन है, V X Y which is equal to four e raise to power two x plus का एफ एक्स माइनस का थ्री वाई स्क्वेयर, राइट। अच्छा, इसने क्या कहा है, given that the x component of the electric field, x component किसका, इलेक्ट्रिक फील्ड का, जो भी गिवन था मैंने वो लिख दिया मैथमेटिकल नोटेशंस में। अच्छा, of the electric field E X and V, X component था इलेक्ट्रिक फील्ड का एंड वी ये क्या गिवन है, जीरो दिए हैं, कहाँ पे, एट द ओरिजिन, ठीक है, ओरिजिन पे। अच्छा, इसने क्या पूछा है, देन एफ एक्स इज, यहाँ पे पूछा क्या है, एफ एक्स इज, ये पूछा, ठीक है। तो हमारे पास है ये जो सारा का सारा केस है ये किस सिस्टम में दिया है, फ्री स्पेस में, और हमें पता है क्या होता है, del square V which is equal to zero होती है। ये कौन सी इक्वेशन है, लैप्लास इक्वेशन, ठीक है। तो यहाँ पे ये इक्वेशंस हैं, इस इक्वेशंस के अंडर है हम इस क्वेश्चंस को सोल्व करेंगे, क्योंकि इसने यहाँ पे दिया था rho is equal to zero, ठीक है। तो हमने यहाँ पे एक्चुअली जो इक्वेशंस होती है वो क्या होती है, del square V Poisson's equations की। तो वहाँ पे पॉइजन्स इक्वेशंस में है, मैं यहाँ पे रो की प्लेस पे क्या जीरो पुट करूंगी तो ये क्या है, कन्वर्ट होगी किसमें, लैप्लास इक्वेशंस में, राइट। अब यहाँ पे क्या है, डेल स्क्वायर वी की जगह क्या यहाँ पे है, यहाँ पे देखो four e raise to power two x plus का एफ एक्स माइनस का वी वाई स्क्वायर, ये क्या है, वी है। हमने क्या करना है, इसका टू टाइम डेरिवेटिव, तो यहाँ पे करो। अब देखो मैं इसका डायरेक्ट करती हूँ कैसे, four exponentially as it is, इसका अगर मैं वन टाइम करूंगी तो टू का फैक्टर, सेकंड टाइम करूंगी तो फिर टू का फैक्टर आएगा, राइट। और e raise to power two x ऐसे होगा। फर्स्ट टाइम किया मैंने टू, सेकंड टाइम डेरिवेटिव किया मैंने टू, एक्सपोनेंशियली वाला factor same as it is. क्यों किया, क्योंकि मैंने इस इक्वेशंस के अंदर लैप्लास इक्वेशंस मैंने यहाँ पे अप्लाई की है। सेकंड प्लस का यहाँ पे इसका फंक्शंस का डेरिवेटिव करूंगी टू टाइम्स, राइट, ये माइनस का। अब यहाँ पे करो, ये तो क्या था एक्स के, अब यहाँ पे मैं वाई के करूंगी, वाई के रिस्पेक्ट में तो कितना आएगा माइनस का थ्री, एक टाइम करूंगी तो यहाँ पे कितना आएगा टू वाई। अब सेकंड टाइम करूंगी वाई का तो वाई से तो वाई कैंसिल हो जाएगा, तो ओनली कितना आएगा टू। मीन्स ऐसे फर्स्ट टाइम किया तो माइनस का six y and second time करूंगी तो कितना आएगा माइनस का सिक्स, तो रहा, ठीक है। अब इसको क्या किया मैंने जीरो के इक्वल पुट किया। अब इसको सोल्व करो, आ, ये कितना आएगा Sixteen e raise to power two x plus का एफ डबल डैश एक्स माइनस का six which is equal to zero. F double dash x second derivative of function which is equal to sixteen six minus का sixteen e raise to power two x, right. अब एक इक्वेशन आ गई मेरे पास ये। अब मैंने क्या निकालना, एफ ऑफ एक्स, ठीक है। अब एफ ऑफ एक्स निकाल लूंगी तो मैं इसको क्या करूंगी, टू टाइम्स इंटीग्रेट करूंगी। तो आप टू टाइम है इसको इंटीग्रेट करो। फर्स्ट टाइम इंटीग्रेट करती हूँ तो कितना आएगा मेरे पास, सिक्स एक्स माइनस का sixteen e raise to power two x divide में टू प्लस का सी वन कॉन्स्टेंट। तो यहाँ से कितना आएगा, सिक्स एक्स माइनस का eight e raise to power two x plus का c c one which is equal to किसके हैं, फर्स्ट डेरिवेटिव के, राइट। सेकेंड इक्वेशन आ गई मेरे पास ये, सेकेंड इक्वेशन मेरे पास ये आ गई सिक्स, यहाँ से कितना सिक्स माइनस का two e raise to power two x plus का सी वन। अब देखो यहाँ पे है मेरे पास है, अब मुझे किसकी वैल्यू निकालनी है इंटीग्रेशन में, सी वन की। अब मैं कैसे वैल्यू निकालूंगी, यहाँ पे देखो इसने क्या कहा ओरिजिन पे, तो यहाँ पे है f dash zero which is equal to zero और यहाँ पे कितना आएगा माइनस एट प्लस का सी वन। अब मेरे पास है एफ डैश जीरो की वैल्यू नहीं है, नहीं है तो मैं ये वाली वैल्यू दिखा दिखाई नहीं दे रहा, तो मैं देखो इसको ऊपर लिखती हूँ कैसे। देखो मैंने इसमें just f dash zero centre पे दिए थे ओरिजिन्स पे, एक्स और वाई जीरो, तो यहाँ पे कितना आएगा जीरो माइनस का यहाँ पे e raise to power zero one, तो माइनस एट प्लस का सी वन। तो यहाँ पे मेरे पास है एफ डैश जीरो की वैल्यू नहीं है गिवन, ठीक है। अब मुझे है जो गिवन स्टेटमेंट थी उसी में से ये एफ डैश जीरो की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। कैसे, क्या दिया था इसने, ई एक्स है, एक्स का जो इलेक्ट्रिक फील्ड का जो एक्स कंपोनेंट था वो क्या था, जीरो था। तो यहाँ पे हमें क्या पता है, हम E which is equal to minus का डेल ऑफ वी हमें पता है ये। तो यहाँ पे एक्स कंपोनेंट दिया था, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, E x which is equal to minus का कर्ल वी अपॉन में कर्ल एक्स। तो मैं यहाँ से निकालूंगी, देखो E x which is equal to minus का, इसको क्या करो वी ये रहा, तो यहाँ पे देखो एक्स के रिस्पेक्ट में तो करूंगी तो कितना आएगा eight e raise to power two x और यहाँ पे कितना आएगा एफ डैश एक्स। मैं ये क्वेश्चन ऐसे कर रही हूँ, यहाँ पे देखना ध्यान से। अब यहाँ पे देखो एक्स के रिस्पेक्ट में करूंगी तो ये वाली टर्म्स क्या होगी जीरो, तो ये आया ओवरऑल। अब यहाँ पे क्या था, ई एक्स है वो जीरो है, कहाँ पे, ओरिजिन्स पे, तो यहाँ पे आप है पुट करो यहाँ पे, तो ये zero which is equal to minus का एट, ये क्या आएगा वन प्लस का एफ डैश जीरो। तो यहाँ से है एफ डैश जीरो की वैल्यू है वो कितनी आ गई मेरे पास एट, राइट। तो यहाँ पे है मेरे पास ये वाली वैल्यू आ गई, तो आप है इसको है यहाँ पे पुट करो। आ, देखो यहाँ पे क्या था, नेगेटिव साइन था, तो अंदर भी जाएगा तो ये क्या आएगा, नेगेटिव, तो इसको लेके जाऊंगी तो ये क्या आएगा, माइनस का एट। तो यहाँ पे अगर मैं इसको पुट करती हूँ तो ये वाली वैल्यू कितनी आ गई, माइनस का एट, तो सी वन की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, जीरो, राइट। तो ये सी वन की वैल्यू है, इस इक्वेशंस में पुट करो। मैं फर्दर इस क्वेश्चंस को यहाँ पे सोल्व करती हूँ। देखो कितना आया, f dash x which is equal to six x minus का eight e raise to power two x. C one की वैल्यू कितनी आ गई, कांस्टेंट की वैल्यू जीरो। अब हम क्या करेंगे, फर्दर इसको इंटीग्रेट करेंगे, क्योंकि हमने क्या फाइंड आउट करना है, फंक्शन एफ ऑफ एक्स। तो मैं यहाँ पे f of x which is equal to integrate करूंगी तो यहाँ पे कितना आएगा, six x square by two minus eight e raise to power two x divide में टू, या कितना आएगा थ्री फोर। तो एफ ऑफ एक्स की वैल्यू कितनी आएगा, इंटीग्रेट किया है तो सम कुछ अनदर कांस्टेंट हम ऐड करेंगे, से c two, f of x which is equal to three x square minus का four e raise to power two x plus का सी टू। अब हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, कांस्टेंट सी टू की। कहाँ से निकालेंगे, जो ये गिवन था, इसने पोटेंशियल्स गिवन था, कहाँ जीरो गिवन है, कहाँ ओरिजिन्स में, यही वाली है, इसमें पुट करो। यहाँ पे मैं इसको देखो यहाँ पे पुट करती हूँ, जीरो ओरिजिन्स पे गिवन था तो यहाँ पे फोर आया, e raise to power zero plus f zero minus का यहाँ पे इसकी वैल्यू भी जीरो, तो यहाँ पे कितने आ गई ये zero which is equal to four plus का एफ ऑफ जीरो। तो यहाँ पे है इसकी वैल्यू है वो कितनी आएगी, माइनस का फोर, माइनस का फोर। तो यहाँ पे हमारे पास है इसकी वैल्यू कितनी आ गई, माइनस का फोर, राइट। अब हमने क्या निकालनी है, सी टू की वैल्यू। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, जीरो पुट करेंगे, एफ ऑफ जीरो ओरिजिन से बोला था जीरो माइनस का फोर प्लस का सी टू। तो यहाँ पे जो है मेरे पास है इसकी वैल्यू कितनी है, zero which is equal to zero minus four plus का सी टू। तो जो सी टू की वैल्यू है वो कितनी आ गई मेरे पास, फोर। और यहाँ पे है एफ जीरो की वैल्यू है कितनी आ गई, माइनस का फोर। तो यहाँ पे है आप पुट, अच्छा यहाँ पे आप डायरेक्ट इसको पुट कर दो यहाँ पे, ठीक है, इसकी हाँ सॉरी ये वाली वैल्यू थी ना यहाँ पे आई थी ना माइनस का फोर, तो ये कैंसिल, तो सी टू की वैल्यू कितनी आ गई जीरो। तो आप है इस इक्वेशंस में है दोबारा पुट करो तो आपके पास क्या आएगा, f of x which is equal to three x square minus का four e raise to power two x, ये हमारे पास क्या आ गया आंसर। ठीक है, तो हम इस क्वेश्चन को हम ऐसे सोल्व करेंगे। सबसे पहले जो भी गिवन है उसको लिखेंगे, पोटेंशियल्स गिवन था। अच्छा, यहाँ पे है उसने फ्री स्पेस में बोला था इसलिए है मैंने है वो लैप्लास इक्वेशंस यूज की। सेकंड है इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्स कंपोनेंट एंड पोटेंशियल है वो जीरो दिए थे, किस पे, एट ओरिजिन्स पे। हमने क्या फाइंड आउट करना था, फंक्शंस फाइंड आउट करना था एफ ऑफ एक्स जो कि यहाँ पे पोटेंशियल्स में गिवन है। तो हम सबसे पहले हैं जो भी लैप्लास इक्वेशन था इसका क्या किया मैंने, टू टाइम्स है वो डेरिवेटिव किया। यहाँ पे मैंने डायरेक्ट है एक, एक ही स्टेप में किया है। अब यहाँ पे क्या आया, टू टाइम्स आया डेरिवेटिव फंक्शंस का। अब मुझे क्या निकालना, एफ ऑफ एक्स। ये कब आएगा, जब मैं इसको क्या करूँगी, टू टाइम्स इंटीग्रेट करूँगी। तो मैंने यहाँ पे है इसको है यहाँ पे जब फर्स्ट टाइम इंटीग्रेट आया किया तो ये आया। अब मुझे है कांस्टेंट की वैल्यू निकालनी है, फर्स्ट कांस्टेंट की वैल्यू आएगी फर्स्ट कंडीशन से एंड सेकंड जो कांस्टेंट की वैल्यू आएगी वो आएगी सेकंड कंडीशन से। ठीक है, तो ये क्वेश्चन है ऐसे था। तो जो कमिंग क्वेश्चन कर, जो रहते हैं वो क्वेश्चंस करते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching this video and please share this video and subscribe my channel.